बच्चों, विगत दिनों में हम आदिम समाजों में राजनीतिक व्यवस्था को जानने और समझने का प्रयास कर रहे हैं और हमने उसके विभिन्न स्वरूपों को जानने की चेष्टा की है। आज हम जानते हैं, जो कि हमने पहले भी पिछली कक्षा में भी पढ़ा था कि आदिम समाजों में कानून की क्या व्यवस्था है, उसका कुछ अंश शेष रह गया था। आज हम उसके बारे में जानते हैं। आदिम समाज आधुनिक समाज की तरह से जटिल नहीं है, ये बात मैं आपको पूर्व में ही बता चुकी हूँ। वहाँ प्रथाएँ, परंपराएँ, गोत्र के नियम एवं नैतिकता ही कानून है, ये बात भी भली भांति आपको मैं पूर्व में बता चुकी हूँ और मुझे विश्वास है कि आप इस बात को समझ भी चुके होंगे। वहाँ प्रथाएँ ही शासक हैं। इस बात का मतलब क्या हुआ कि वहाँ प्रथाएँ ही शासक हैं। इसका मतलब ये हुआ कि प्रथाएँ इतनी सुदृढ़ता के साथ समाज को गठीलता के साथ बांध के रखती हैं कि उन प्रथाओं के विपरीत जाने की व्यक्ति कल्पना भी नहीं करता। और स्वयं आदिम कानून की प्रकृति में विशेषताएं ऐसी हैं जो उसे वर्तमान कानून से पृथक करती हैं। वर्तमान कानून कौन सा है? आप जानते ही हैं कि वर्तमान समय में, that means आधुनिक समाज में जो कानून व्यवस्था है वो पूर्णतः लिखित है। जो लेखनी, जो कानून की धाराओं से बाहर जाके जो भी बात होती है वो सर्व सर्वमान्य को, न्यायिक व्यवस्था को, कार्यपालिका को स्वीकार नहीं होती है। तो आदिम कानून की उत्पत्ति एक लंबे विकास का परिणाम है। जब कोई व्यक्ति किसी क्रिया को बार बार दोहराता है तो उसकी आदत कहलाती है। ये आदत जब संपूर्ण समूह द्वारा आत्मसात कर ली जाती है तो उसे हम जनरीति कहते हैं। फॉकवेज, मोर्स, ये सब चीज़ें, जनरीति, मानदंड, ये सारी चीज़ें, सोशल वैल्यूज़, ये आपने फर्स्ट ईयर में पढ़ी हैं तो आपको ये ध्यान होगा कि जनरीति किसे कहते हैं। जनरीति वो है जब कुछ आदतें संपूर्ण समूह द्वारा आत्मसात कर ली जाएं। यह जनरीति जब एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में हस्तांतरित होती है तो उसे प्रथा कहते हैं। ठीक है, और जब प्रथा को संपूर्ण समुदाय का अभिमत प्राप्त हो जाता है और उसके उल्लंघन किए जाने पर दंड मिलता है तो कानून अस्तित्व में आता है। ठीक है, तो आदिम समाजों में बनाने या बदलने के लिए सचेष्ट एवं सकल्पनित प्रयास नहीं किए जाते, ना ही कानून निर्माण का कार्य जनता द्वारा चुने हुए जो लोग हैं उनके द्वारा होता है, इसका निर्माण संपूर्ण समाज के द्वारा होता है। ये हम किसकी बात कर रहे हैं? आदिम समाजों में कानूनी व्यवस्था की। चलिए बच्चों, अब हम देखते हैं आदिम कानून की प्रकृति क्या है। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, कई बार इसमें चार अंक के प्रश्न पूछे जाते हैं कि आदिम कानून की विशेषताएं बताएं या प्रकृति बताएं। तो चलिए हम देखते हैं पहली विशेषता क्या है, नातेदारी पर आधारित। आदिम कानून का आधार नातेदारी होता है। आदिम समाजों में व्यक्तियों के कर्तव्य, अधिकार, संपत्ति का हस्तांतरण, सत्ता परिस्थिति आदि रक्त संबंधों तथा विवाह संबंधों पर आधारित होते हैं। हम वापस से क्लेरिफाई करें, किस पर आधारित होते हैं? चाहे वो संपत्ति का हस्तांतरण हो, चाहे सत्ता परिस्थिति हो या व्यक्तियों के कर्तव्य हो, वो किस पे, ये सारी चीज़ें रक्त संबंधों तथा विवाह संबंधों पर आधारित होती है। इन समाजों में कानून रक्त संबंध, परिवार, गोत्र आदि के संदर्भ में कार्य करता है। आपसी झगड़े, संपत्ति का बंटवारा आदि परिवार के मुखिया या गोत्र समूह के मुखिया द्वारा ही हल किया जाता है। आदिम समाजों में सभ्य समाजों के विपरीत भूमि या क्षेत्र का उतना महत्व नहीं है जितना महत्व नातेदारी का है। याद रखिएगा, किसका महत्व है? नातेदारी का। एक गोत्र का मुखिया अपने गोत्र के लिए कानून बनाता है, उसका पालन करवाता है और एक गोत्र के सदस्य दूसरे गोत्र की सत्ता स्वीकार नहीं करते। ठीक है, अब इसके बाद हम आते हैं आधार तथा जनमत पर। आदिम समाजों में कानून, प्रथा, आचार, धर्म, जनमत आदि जो कुछ भी है, ये जितने भी तत्व हैं, ये सब एक दूसरे से इतने घुले मिले होते हैं कि इनको एक दूसरे से पृथक करना बहुत मुश्किल कार्य है। नैतिक मूल्य आदिम कानूनों को नियंत्रित और संचालित करते हैं। यौनाचार, काला जादू, ये सारी चीज़ें वहाँ व्याप्त हैं जो कि समाज विरोधी मानी जाती हैं, परंतु हैं। इस प्रकार के निषेधों का उल्लंघन करने वालों को सार्वजनिक रूप से विरोध का सामना करना पड़ता है। देखिए, इस बात को हम इस तरीके से समझ सकते हैं कि किसी के साथ दुष्कर्म करना, किसी महिला को शारीरिक तौर पर पीड़ा पहुंचाना, ये सब कानूनी तौर पर अवैध हैं, कानूनी तौर पर इन पे बंदिश है, रोक है और ये दंडनीय अपराध है। बावजूद इसके समाज में ऐसा होता है ना, और कई बार जो अपराधी है वो बच के भी निकल जाता है। तो यही बात आदिम समाजों में भी देखने को मिलती है। मैलिनोवस्की ने अपनी पुस्तक crime and custom in savage society में आदिम कानून में इस पक्ष पर बल देते हुए लिखा कि जनजातीय समाजों में कानून मुख्यतः कर्तव्यों एवं अधिकारों का एक ऐसा योग है जिससे कि परस्पर आदान प्रदान के द्वारा तथा प्रचार के आधार पर क्रियाशील रखा जाता है। मजुमदार तथा मदान क्या कहते हैं? An introduction in social anthropology, ये उन्होंने जो किताब लिखी है उसमें उनका मत है कि आदिम समाज आकार में छोटे होते हैं, इसलिए इनकी राजनीतिक व्यवस्था तथा कानून में जनमत का प्रभाव अधिक होता है। जनमत तथा आचार व्यक्ति के जीवन को नियंत्रित करते हैं। समुदाय के सदस्यों में परस्पर घनिष्ठ संबंध होने के कारण जनमत विशेष प्रभावशाली होता है। अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए जो सदस्य हैं वो एक दूसरे पर आश्रित होते हैं। आचार व जनमत के मूल में जो समाज की स्वीकारोक्ति है, कोई भी सदस्य इसकी अवहेलना नहीं कर सकता और अवहेलना करने वाले दंड के अधिकारी होते हैं। ठीक है, अब इसके बाद हम बात करते हैं, हमने आचार और जनमत पढ़ा, ये हम क्या पढ़ रहे हैं आपको समझ में आ रहा है ना बेटा, कि हम पढ़ रहे हैं आदिम जो कानून है उनकी विशेषताओं को, उनकी प्रकृति को। अब तीसरी इसमें विशेषता आती है धार्मिक आधार। आदिम समाजों में धर्म अनेक कार्य करता है। कौन-कौन से कार्य करता है? देखिए, धर्म और जादू एक प्रभावशाली तत्व के रूप में पूरे आदिम व्यवस्था को संचालित करते हैं। और धर्म, मैंने आपको जब एंथ्रोपोलॉजी का पेपर पढ़ाना शुरू किया था तभी बिल्कुल स्पष्ट कर दिया था कि सबसे पहले मैं आपको धर्म और जादू पढ़ाऊंगी, क्योंकि धर्म और जादू को आप अगर नहीं पढ़ेंगे तो आदिम समाजों को समझने में थोड़ी सी कठिनाई होगी। तो जिन बच्चों ने पहली कक्षा से मेरे साथ हैं उन बच्चों को भली भांति विदित होगा कि धर्म और जादू में हमने क्या पढ़ा। तो धार्मिक आधार पर जब हम देखते हैं तो आदिम समाजों में धर्म अनेक कार्य करता है। किंग्सले डेविस तथा मूर ने लिखा है कि इन समाजों में नियंत्रण का कार्य धर्म करता है। हमने धर्म को जब पढ़ा था, हमने बहुत विस्तार से पढ़ा था कि धर्म किस प्रकार से कार्य करता है। आदिम समाज में धार्मिक मूल्य, विश्वास, कानून, नैतिक मूल्य, नियम आदि परस्पर एक दूसरे से जुड़े होते हैं। आदिम समाजों में अलौकिक शक्ति का डर ही कानून का पालन करवाने का साधन है। व्यक्ति उच्च शक्ति के भय के कारण सामाजिक नियमों का पालन करता है। भारत के सेमंग नागा, अंडमान द्वीपवासियों तथा दक्षिण पूर्वी ऑस्ट्रेलिया के कुलीन लोगों में भी विश्वास है कि बुरे कार्य का दंड ईश्वर देता है। जनजातियों में विभिन्न प्रकार के नर्क की कल्पना भी की गई है जो अपराधियों की मृत्यु के पश्चात भुगतने पड़ते हैं। ये मैंने आपको जब धर्म पढ़ाया था तो आपको भली भांति विदित है, अगर आपको याद है तो आप बहुत अच्छी बात है, और अगर याद नहीं है तो आपका कॉलेज का यूट्यूब चैनल है उसे खोलिए, पिछले पन्नों को पलटिए और आपके यूट्यूब चैनल पे आपको धर्म और जादू का जो मैंने लगभग छः या सात कक्षाओं में पढ़ाया है उन वीडियो को देखिए, आपको बिल्कुल याद आ जाएगा। ठीक है, तो भारत के जो सेमंग नागा हैं, अंडमान द्वीपवासी तथा दक्षिण पूर्वी ऑस्ट्रेलिया के कुलीन लोगों में विश्वास है कि बुरे कार्य का दंड ईश्वर देता है। जनजातियों में विभिन्न प्रकार की नर्क की कल्पना भी की गई है जो अपराधियों को मृत्यु के पश्चात भुगतने पड़ते हैं। वे ये भी मानते हैं कि सामाजिक नियमों का उल्लंघन होने पर ईश्वर क्रुद्ध होकर संपूर्ण समूह, समाज या समुदाय को हानि पहुंचाता है एवं बीमारियां भेजता है। यही डर तो है जो उनको समाज विरोधी कार्य करने से रोकता है। देखिए, इस प्रकार का डर आधुनिक समाजों में भी है, लेकिन उसका अंश आदिम समाजों की अपेक्षाकृत बहुत कम है, लेकिन है, इससे हम मना नहीं कर सकते। तो कई अफ्रीकी जनजातियों में, जो कि खासकर जैसे अगर हम नाम लेना चाहें पिग्मी, सोमुद, एनू, वो ऑस्ट्रेलिया की जनजातियों में विश्वास किया जाता है कि नैतिकता से संबंधित कानून का निर्माण स्वयं ईश्वर ने किया है और उसी से ये आशा की जाती है कि एक जनजाति में पुरानी पीढ़ी नई पीढ़ी को नैतिक नियमों की शिक्षा देगी और आदिम समाजों में कानून का ज्ञान, उनकी शिक्षा आदि धर्म के एक अंग के रूप में दी जाती है। इस प्रकार आदिम कानून का निर्माण, संचालन, निर्देशन तथा दंड व्यवस्था आदि धर्म के द्वारा ही की जाती है। ठीक है, अब इसके बाद हम आदिम कानूनों की और कौन सी विशेषता को जानेंगे? हम उसकी चौथी विशेषता को जानेंगे और चौथी विशेषता है लोक अपराध एवं व्यक्तिगत अपराध। ये दोनों अलग-अलग अपराध हैं। ठीक है, तो लोक अपराध वह अपराध है जो समूह अथवा राज्य के विरुद्ध हो हैं और जो राज्य के लिए घातक हो। देखिए, देश प्रेम, आपका पुरानी जब हम पॉलिटिकल साइंस में पढ़ते हैं तो देश को कई जगह राज्य के नाम से संबोधित किया जाता है, तो यहाँ सेम वही पर्सपेक्टिव है। तो राज्य अथवा समूह अपने हितों की रक्षा के लिए कुछ नियमों का प्रतिपादन करते हैं और जब कभी भी इस तरह के प्रतिपादित नियमों को आ, आंका जाता है या उनका उल्लंघन किया जाता है तो वह अपराध है। यदि एक व्यक्ति व्यक्तिगत हितों के विरुद्ध कार्य करता है तो भी वो अपराध है और उसके लिए भी उसी प्रकार की सजा है जैसे कि राज्य के विरुद्ध कार्य करने में सजा होती है। आधुनिक कानून में भी इस प्रकार के अपराधों के बीच में अंतर बिल्कुल स्पष्ट है। राज्य अपराधों के विरुद्ध अलग प्रकार का दंड मिलता है, परंतु आदिम समाज में अपराध और जो व्यवस्थाएँ हैं इसके बीच में कोई जो दंड की व्यवस्था है उसके बीच में कोई विशेष अंतर नहीं होता। यदि कोई व्यक्ति किसी व्यक्ति को हानि पहुंचाता है तो वह व्यक्ति और उसके रिश्तेदारों को हानि पहुँचाने वाले व्यक्तियों को गाँव से निकाल भी देते हैं या उनसे बदला लेते हैं। इस प्रकार के बहुत सारे उदाहरण देखने को मिलते हैं। अब इसके बाद हम देखते हैं आ, जो पांचवी विशेषता है वो है आदिम कानून में अपराधी इरादे को अधिक महत्व नहीं दिया जाता, वरन यह देखा जाता है कि अपराध हुआ है अथवा नहीं है। आपकी मंशा क्या है ये इम्पोर्टेंट नहीं है, आप उस अपनी मंशा में सफल हुए हैं और कितने सफल हुए हैं ये महत्वपूर्ण है। हो सकता है कि किसी व्यक्ति ने अपराध जानबूझकर किया हो और कई बार अनजाने में हो गया हो, तो महत्वपूर्ण यह है कि अपराध करने वाले की मंशा क्या। अगर अनजाने में हुआ है तो उसकी परिणति अलग होती है और अगर जानबूझ के किया गया तो उसका परिणाम अलग होता है। अतः अपराध का परिणाम ही उसकी वैधानिकता की कसौटी माना जाता है, भले ही अपराध करार के व्यक्ति ने अज्ञातवश किया हो या ना किया हो। ठीक है, अब जब बात हम सामूहिक दायित्व की बात करते हैं तो आदिम लोगों का विश्वास है कि नियमों का पालन करना एक व्यक्ति का नहीं अपितु संपूर्ण समाज की सामूहिक जिम्मेदारी है।
आदिम समाजों में ये कहा जाता है कि व्यक्ति या समाज की तुलना में नातेदारी की एक महत्वपूर्ण भूमिका है। अपराध एवं दंड का निर्धारण स्वजय बंधु ही करते हैं। सामूहिक दायित्व के बिना ना तो अपराध का निवारण ही संभव है, ना ही अपराध से संरक्षण मिल पाता है। ठीक है, तो ये अंतर हमें समझना होगा। और बच्चों, हम पुनः उसी बात को दोहराते हैं कि जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था कि मैं आपकी कक्षा का जो समय है उसे अब मैं घटा रही हूँ। और क्यों घटा रही हूँ वो आप जानते हैं कि आप में से कई बच्चों ने ये रिक्वेस्ट की कि जो 30 मिनट की कक्षा होती है उसमें आप लोगों को जो आप समझने का प्रयास करते हैं उसमें आपको दिक्कत आती है, इसलिए आपके अंश को, जो आपका कालांश अंश है उसे मैंने कम किया है इस अपेक्षा के साथ कि आप पढ़ेंगे। वैसे भी हमारे लिए संतुष्टि का भाव ये है कि सोशल एंथ्रोपोलॉजी के लगभग आपके सात आठ टॉपिक कंप्लीट हो चुके हैं, हार्डली तीन या चार टॉपिक बाकी हैं। तो मैं समझती हूँ अक्टूबर नवंबर मिड तक आपका ये टॉपिक भी, सॉरी सोशल एंथ्रोपोलॉजी का पेपर समाप्त हो जाएगा, फिर हम अपना रिवीजन शुरू करेंगे। लेकिन जैसे कि मैं निरंतर आपसे कहती हूँ कि हमारे पास समय कम है, अब प्लीज़ आप लोग जो पिछले यूट्यूब चैनल्स हैं आपके, लगभग देखिए आपके सेकंड ईयर और थर्ड ईयर के मैंने सेवेंटी वन लेक्चर्स लगभग अंदाजन मैं कह रही हूँ सत्तर या इकहत्तर लेक्चर मैंने अपलोड किए हैं और लगभग सभी तीस तीस मिनट के आसपास के होंगे। अब मैंने आप लोगों की रिक्वेस्ट पे से कम किया है, तो आप लोग प्लीज़ उसे देखना शुरू करें, शुरुआत धर्म जादू से करें और तत्पश्चात आप उसके बाद जो आपका टॉपिक है कि जनजाति किसे कहते हैं, उसका संस्कृति किसे कहते हैं, संस्कृति संवर्धन का सिद्धांत किसे कहते हैं, जाति और जनजाति में क्या अंतर है। तत्पश्चात आप ये ये भी पढ़ने की कोशिश करें कि आदिम समाजों में परिवार की क्या व्यवस्था है, आदिम समाजों में नातेदारी व्यवस्था किस प्रकार से निर्वाहित की जाती है। तत्पश्चात आप ये भी जानें कि आदिम समाज में किस प्रकार की पारिवारिक व्यवस्था है। आप ये भी जानने की चेष्टा करें कि मातृसत्तात्मक परिवार क्या होते हैं, पितृसत्तात्मक परिवार क्या होते हैं। जब ये आप निरंतर पढ़ते जाएंगे तो आपके सामने स्वयं ही प्रश्न उत्पन्न होते जाएंगे और उन प्रश्नों का उत्तर देने के लिए हम नवंबर के आखिरी सप्ताह से प्रयास करेंगे। हाँ, अगर आप अभी पूछेंगे अपने व्हाट्सएप ग्रुप पे तो बिल्कुल आपका स्वागत है, मैं आपके हर प्रश्न का उत्तर दूंगी। परंतु अगर आप चाहें कि सारे टॉपिक्स को आप पढ़ते जाएं, क्योंकि मेरे ख्याल से अभी मैं मान के चलती सिर्फ टेन या फिफ्टीन परसेंट बच्चों ने रेगुलर वीडियो देखा होगा, और ये अपेक्षा करती हूँ कि थर्ड ईयर आपकी वो कक्षा है जो आपको एक मौका देती है कि फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर में अगर आपकी परसेंटेज कम आई है, आपके अंक कम आए, तो उनको सुधारने का मौका दिया जाए। तो आप लगातार सुधारने का मौका किस सेंस में, ऐसे नहीं कि आप पेपर रिपीट करेंगे, सुधारने का मौका इसका तात्पर्य यह है कि आप इन जो आपके प्रश्न पत्र हैं उनमें इतने अधिक नंबर लेकर आएँ कि आपकी जो आपकी कमियां प्रथम वर्ष या द्वितीय वर्ष में रह गई थी उसकी भरपाई हो सके।
इसलिए ये अपेक्षित है कि आप प्रथम वर्ष और द्वितीय वर्ष की अपेक्षाकृत बहुत अधिक परिश्रम करें। और ये परिश्रम इसलिए भी अपेक्षित है कि हम चाहे लाख नकारें, लेकिन सच्चाई ये है कि वर्तमान समाज में आ, कहीं ना कहीं एक जो गला काट प्रतियोगिता है उसका ना चाहते हुए भी हम अभिन्न भाग बन जाते हैं। तो हमारी कम से कम हमें ये सेटिस्फेक्शन हो, ये संतुष्टि हो कि हमने सौ प्रतिशत प्रयास किया और फल तो फिर आप फल की चिंता तो हमें वैसे भी नहीं करनी चाहिए। बात तो हम लगातार, आपको याद है कि फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर की कक्षा में जब आप और हम बात करते हैं तो इस बारे में बात करते हैं कि हमारे प्रयासों में कहीं कमी नहीं होनी चाहिए, उसके बाद तो फल देना ईश्वर के हाथ में होता है। या जिस भी, जिन भी धर्म को आप मानते हैं, जिस भी उस अलौकिक शक्ति को मानते हो, और अगर नहीं भी मानते हैं तो आपके हाथ में तो सिर्फ आपके प्रयास हैं और सफलता असफलता तो जीवन का एक ऐसा हिस्सा है। और मैं फिर दोहराती हूँ कि असफलता से कभी नहीं घबराना चाहिए। मैं जब बहुत छोटी थी तब मैंने पढ़ा था और अपने जीवन में ये मैंने अनुभव किया कि जो मैंने पढ़ा था वो सौ प्रतिशत सही था। मैंने पढ़ा था failures are the pillar of success. ठीक है, तो आप अपने जीवन में ये अनुभव करेंगे कि आपकी असफलता के द्वार सफलता के द्वार भी खोलते हैं। आपकी असफलताएं ऐसे अनेकानेक द्वारों को खोलती हैं जो आपकी सफलता के लिए मार्ग प्रशस्त करते हैं। इसलिए जीवन में कभी भी किसी प्रकार की असफलता से ना घबराएं। हाँ, आपके प्रयासों में कहीं कमी नहीं होनी चाहिए। इसलिए मेरा आपसे अनुरोध है कि आप बहुत मन लगा के पढ़ें। इससे अगली कक्षा में हम आदिम समाज में जो राजनीतिक व्यवस्था है उसे और जानने की, और गहराई से जानने की, समझने की चेष्टा करेंगे, चिंतन और मनन करेंगे। तत्पश्चात मैं आपको कुछ असाइनमेंट दूंगी। मैं जानती हूँ आप लोग नहीं करेंगे, आपका आपका कर्तव्य है, मेरी मेरी ड्यूटी है, मैं अपनी ड्यूटी को फुलफिल करूँगी। अगर आप में से एक भी बच्चा करता है तो यकीनन मुझे बहुत खुशी होगी। पुनः आपसे दोहराती हूँ कि आपके उज्जवल भविष्य के लिए मैं हमेशा ईश्वर से कामना करती हूँ और ये प्रार्थना करती हूँ कि आप में वो जो एक चेतना जागृत हो जिससे आप अपनी सफलता के लिए बहुत अधिक परिश्रम करें। बहुत बहुत धन्यवाद।